हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? आई होप कि आप अच्छे हैं। और आज मैं आपके लिए BSc 1st year के zoology first paper का जो मोस्ट इम्पोर्टेंट बिंदु है echinodermata, उसको हल करने करवाने वाला हूं। और दोस्तों, मैंने आपको पहले पांच क्वेश्चन लिखवाए थे, तो उनका मैं प्रत्येक के आपको हल करवा रहा हूं। तो एक क्वेश्चन का मैंने आपको क्वेश्चन नंबर वन का हल करवा दिया है और क्वेश्चन नंबर दो जो है वो है echinodermata की संरचना, चारेक्टर्स और आदि के बारे में, इसके बारे में पूछा गया है। तो इस क्वेश्चन को हम मिलकर हल करेंगे। तो देखिए, zoology first paper का ये क्वेश्चन है। science foundation चैनल पर रोज़ आपको क्लास मिलेगी और यदि चैनल पर पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब और वीडियो को शेयर करना न भूलें। देखिए, अब आगे हम क्वेश्चन को हल करते हैं। ये देखिए, क्वेश्चन नंबर दो है, echinodermata संघ के सामान्य लक्षणों का वर्णन कीजिए। दोस्तों, ये क्या है कि मिसप्रिंट हो जाता है, तो आप मैं जो बोल रहा हूँ उस पर ध्यान दीजिए और फिर लिखिए, और आप लिखते चलिए साथ साथ। echinodermata, ये थोड़ा मिसप्रिंट हो जाता है। echinodermata संघ के सामान्य लक्षणों का वर्णन कीजिए, उचित उदाहरणों सहित echinodermata संघ का वर्गीकरण विस्तार से कीजिए। ये क्वेश्चन नंबर दो हो गया। तो चलिए इसका हम आंसर देखते हैं। बहुत ही मज़ा आने वाला है आज पढ़ने में। देखिए, बहुत जानदार क्वेश्चन है, बहुत मज़ेदार क्वेश्चन है। तो दोस्तों, हमें ऐसे नहीं पढ़ना है, थोड़ा लगाव करके पढ़िए, इतिहास रचो, परसेंटेज बनाओ, परसेंटेज बीएससी में, ऐसे काम चलने वाला नहीं है। देखिए, अब इसका आंसर करते हैं हम। अब मैं आपको पहले तो इस echinodermata का जो हल करवाने वाला हूँ, उससे पहले मैं आपको इसके कुछ चित्र बता देता हूँ, कुछ जीवों के चित्र। echinodermata जो है उसके कुछ चित्र बताने वाला हूँ, जिससे आप समझ जाएंगे कि इसके अंदर कैसे जीव होते हैं। देखिए, इसके अंदर ये ऐस इस प्रकार के जीव होते हैं जो जल में ही पाए जाते हैं। ये देख लीजिए, इस प्रकार के इसके अंदर जीव होते हैं। अब देखिए आगे हल करते हैं, आपको दिखा दिया मैंने। अब देखिए यहाँ पे इसका उत्तर, echinodermata phylum echinodermata, इस संघ के सदस्य समुद्री मैरीन जल में ही पाए जाते हैं। इनकी त्वचा कंठकीय होती है। इनकी त्वचा पर कंठकीय अर्थात शूल के समान वो पाए जाते हैं उभार, अर्थात कंठकीय होती है। ये ड्यूट्रोस्टोमिया के सदस्य हैं। ये ड्यूट्रोस्टोमिया के सदस्य हैं। इनमें एंट्रोसिल प्रकार की देहगुहा पाई जाती है। इनमें देहगुहा किस प्रकार की पाई जाती है? एंट्रोसिल प्रकार की पाई जाती है। तो आपको मैंने बता रहा हूँ कि ये ड्यूट्रोस्टोमिया और प्रोटोस्टोमिया, ये दो प्रकार के जो सदस्य होते हैं उनके ये सदस्य हैं। तो ये सदस्य है ड्यूट्रोस्टोमिया का, तो इसमें एंट्रोसिल प्रकार की देहगुहा पाई जाती है। echinodermata के सामान्य लक्षण, अब हम echinodermata के सामान्य लक्षणों के बारे में देखेंगे। यह क्वेश्चन 2018 में पूछा गया है, तो 2021 में इसके ज़्यादा से ज़्यादा चांसेस बनते हैं।
अब देखिए इसका जो आपको मैं कैरेक्टर्स बता रहा हूँ, इस संघ के सभी सदस्य समुद्री मैरीन जल में पाए जाते हैं। ये जल है यहाँ पर दोस्तों। इस संघ के सभी सदस्य समुद्री जल में पाए जाते हैं। तो एक बात आपको कंफर्म हो गई कि echinodermata जो संघ है उसके सभी सदस्य समुद्री जल में पाए जाते हैं। आगे देखिए दूसरा जो वो है नंबर इसका, वो देखिए इनका शरीर, इनका शरीर बहुकोशिकीय अर्थात एक से अधिक कोशिका वाला होता है, त्रिस्तरीय होता है, त्रिस्तरीय, त्रिस्तर, द्विस्तर और एक स्तर। देखिए हम होमो सेपियंस में अगर देखें, मानव में देखें तो त्रिस्तर जो होता है एंडोडर्म वो होते हैं तीन प्रकार के, एक्टोडर्म, एंडोडर्म और मिसोडर्म। देखिए यहाँ पे हम इसको पढ़ते हैं, उनमें नहीं जाते हैं। इनका शरीर बहुकोशिकीय अर्थात एक से अधिक कोशिका वाला और त्रिस्तरीय तीन स्तर होता है। और ये लार्वा है। लार्वा अवस्था में द्विपार्श्व सममिति परंतु कायांतर के बाद पंचतयी अरीय सममिति में बदल जाती है, में बदल जाती है। दोस्तों इसमें मिसप्रिंट है, उस पर ध्यान मत दीजिए, मैं बोल रहा हूँ उस पर ध्यान दीजिए, आप जो मैं बोल रहा हूँ उस पर ध्यान दीजिए और इसे लिखिए। इनका शरीर बहुकोशिकीय त्रिस्तरीय होता है। लार्वा अवस्था में द्विपार्श्व सममिति परंतु कायांतर के बाद पंचतय अरीय सममिति में बदल जाती है। आगे देखिए इनकी जो तीसरा पॉइंट है वो देखिए यहाँ पे, इनकी त्वचा कंटकीय होती है, इनकी त्वचा कंटकीय होती है। इनमें स्पष्ट शीर्ष पाया जाता है, इनमें स्पष्ट शीर्ष पाया जाता है। पांचवा नंबर है, इनका शरीर विभिन्न आकृतियों का होता है, अर्थात एक से अधिक आकृति होती है, विभिन्न आकृतियों का होता है इनका शरीर, जैसे बेलनाकार, तारेनुमा। शरीर पर मुख्य तथा गुदीय दोनों एक ही सतह पर पाए जाते हैं, मुख तथा गुदा दोनों एक ही सतह पर पाए जाते हैं। और मैंने आपको चित्र में बता दिया है इनकी आकृति विभिन्न प्रकार की होती है, वहाँ भी और यहाँ भी आप पढ़ लीजिएगा कि इनकी आकृतियाँ विभिन्न प्रकार की होती है, बेलनाकार, तारेनुमा आदि। और आगे देखिए सिक्स जो पॉइंट है, गमन नाल पादों द्वारा होता है। इसके अंदर गमन किसके द्वारा होता है? नाल पादों द्वारा होता है, नाल पादों द्वारा होता है। विशिष्ट प्रकार का जल संवहनी तंत्र वाटर वेसिकुलर सिस्टम पाया जाता है, अर्थात एम्ब्रुलेक्रल, एम्बुलेक्रल तंत्र पाया जाता है, एम्बुलेक्रल तंत्र पाया जाता है, एम्बुलेक्रल तंत्र पाया जाता है, एम्बुलेक्रल सिस्टम पाया जाता है। आगे देखिए आठवां जो पॉइंट है वो देखिए, वास्तविक प्रकार की एंट्रोसिल, वास्तविक प्रकार की एंट्रोसिल देह गुहा पाई जाती है। इसी से तीन विशिष्ट तंत्र बनते हैं।
इसी से तीन विशिष्ट तंत्र बनते हैं। नौवां देखिए, श्वसन त्वचीय क्लोम, श्वसन वृक्ष बस, वृक्ष बसी एवं नालपाद द्वारा होता है, नालपाद द्वारा होता है। क्वेश्चन नंबर ये दूसरे जो क्वेश्चन है बहुत ही मोस्ट क्वेश्चन है, तो इसे आप लिखिए साथ साथ। उत्सर्जन अंगों का अभाव होता है, अर्थात इसके अंदर उत्सर्जन अंगों का अभाव होता है, स्पष्ट अंग नहीं होते हैं। अगला देखिए जो इलेवन नंबर है, तंत्रिका तंत्र एवं संवेदी अंग कम विकसित होते हैं। तंत्रिका तंत्र एवं संवेदी अंग कम विकसित होते हैं। परिसंचरण तंत्र के रूप में हिमल तंत्र पाया जाता है, हिमल सिस्टम पाया जाता है। परिसंचरण तंत्र के रूप में क्या पाया जाता है? हिमल सिस्टम पाया जाता है। अगला देखिए जो तेरहवा है वो है अरीय नाल से संबंध डिटेमान काय प्राय पाए जाते हैं। डिटेमान काय प्राय पाए जाते हैं, डिटेमेंस बॉडी पाई जाती है। पाचन बाह्य कोशिकीय प्रकार का होता है, पाचन इनमें बाह्य कोशिकीय प्रकार का होता है, बाह्य कोशिकीय प्रकार का होता है। और जंतु इसके अंदर एकलिंगी होते हैं, अर्थात द्विलिंगी या बहुलिंगी नहीं होते हैं, एकलिंगी होते हैं। आगे देखिए निषेचन बाह्य प्रकार का होता है, निषेचन बाह्य अर्थात बाहर जल में ही इनके निषेचन होता है। पुनरुद्भवन की अत्यधिक क्षमता पाई जाती है, अर्थात इनके एक हिस्से को काट दिया जाता है तो दूसरे हिस्से से पूर्ण विकसित जीव बन जाता है। अठारहवां है परिवर्धन अप्रत्यक्ष होता है, जीवन वृंत में लार्वा अवस्थाएं पाई जाती है, इनमें लार्वा अवस्था पाई जाती है, ये मोस्ट है, इनमें लार्वा अवस्था पाई जाती है। अगला देखिए वर्गीकरण। अब यहाँ पे देखिए वर्गीकरण क्लासिफिकेशन शरीर की आकृति तथा जल संवहनी संवहनी तंत्र के आधार पर आधार पर echinodermata संघ को दो संघों एवं पांच वर्गों में बांटा गया है। देखिए echinodermata जो संघ है तो संवहनी तंत्र के आधार पर echinodermata संघ को दो उपसंघों एवं पांच वर्गों में बांटा गया है। तो आइए देखिए उनको। यहाँ पे उपसंघ, उपसंघ ए, ए आप देखिए उपसंघ एल्यूथिरोजोआ, सब फाइलम क्या है एल्यूथिरोजोआ। इस उपसंघ के सदस्य स्वतंत्र जीवी होते हैं। मैं आपको उपसंघ फिर इनके वर्ग, पांच वर्ग और जो ये ठहराया देखिए यहाँ पे आप ये देखिए यहाँ पे तंत्र के आधार पर इन्हें echinodermata दो उपसंघ, मैं आपको दो उपसंघ ए और बी दो उपसंघ है उनके बारे में बताऊंगा, उनके कैरेक्टर्स बताऊंगा और पांच वर्गों के बारे में भी करवाऊंगा। तो आइए देखिए उपसंघ फर्स्ट एल्यूथिरोजोआ, सब फाइलम एल्यूथिरोजोआ। इस उपसंघ के सदस्य स्वतंत्र जीवी होते हैं। नालपाद युग्मित पंक्तियों में व्यवस्थित रहते हैं जिनमें चूसक पाए जाते हैं, जिनमें चूसक पाए जाते हैं। अब देखिए वर्ग फर्स्ट एस्टेराइडिया, वर्ग फर्स्ट क्या है एस्टेराइडिया, देख लीजिएगा इसको। वर्ग फर्स्ट है एस्टेराइडिया, class asteroidea. इस वर्ग के सदस्य का शरीर चपटा तारेनुमा होता है, अर्थात इसके अंदर एक सदस्य तारा मछली भी आती है।
समझ में आ रहा है आपके? इस वर्ग के सदस्य का शरीर चपटा होता है, तारेनुमा होता है। इन्हें सामान्यतः तारा मछलियाँ कहते हैं। देखिए, इन्हें सामान्यतः तारा मछलियाँ कहते हैं। भुजाएं प्राय पांच होती है। जो तारा मछली देखी है आपने, आप रेगुलर अगर क्लासेज लेते हैं तो तारा मछली देखी होगी, उसके अंदर पांच जो वो होते हैं भुजाएं। तो देखिए अब अगला तीसरा हो गया। चौथा देखिए, मुख पंचकोणीय होता है जो नीचे की तरफ मुख्य सतह पर स्थित होता है। नालपाद पर चूसक उपस्थित होते हैं, नालपाद पर चूसक उपस्थित होते हैं। कंठक तथा पेडिसिलेरिया उपस्थित होते हैं, कंठक तथा पेडिसिलेरिया उपस्थित होते हैं। अगला देखिए सातवां जो नंबर है, परिवर्धन अप्रत्यक्ष होता है तथा बाइपिन्नेरिया लार्वा पाया जाता है, बाइपिन्नेरिया लार्वा पाया जाता है। उदाहरण एस्टीरियस, एस्टीरियस और पेंटासरास, पेंटासरास और सोल स्टार, ये इसके उदाहरण हैं। उदाहरण मोस्ट है, इनको याद रखिएगा आप। वर्ग फर्स्ट के जो ये मैन वो मैंने आपको लिखवा दिए, सात पॉइंट थे और इसका उदाहरण ये है। वर्ग सेकंड देखिए, ये वर्ग सेकंड है, तो यहाँ पे देखिए ओफियूराइडिया, ओफियूराइडिया क्लास ओफियूराइडिया, केंद्रकीय बिंब से पांच भुजाएं निकलती हैं। दूसरा है एम्बुलेक्रल खांच बंद होती है, नालपाद चूसक सहित होता है, नालपाद चूसक सहित होता है। आगे देखिए, अगर आप मैं जो ये करवा रहा हूँ इतना परीक्षा के अंदर लिखते हो तो पूरे से पूरे आंसर मिलेंगे आपको, गारंटेड बोल रहा हूँ मैं। चौथा देखिए, पेडिसिलेरियाई, पेडिसिलेरियाई, पेडिसिलेरियाई अनुपस्थित होता है, परिवर्धन अप्रत्यक्ष होता है। इनका लार्वा ओफिओप्लूरिटियम, ओफिओप्लूटियस कहलाता है, ओफिओप्लूटियस कहलाता है। इस वर्ग के जंतुओं का सामान्यतः सर्प तारे या भंगर तारे कहते हैं। इस वर्ग के जंतुओं को सामान्यतः सर्प तारे या भंगुर तारे कहते हैं। <clears throat> उदाहरण ओफियोथ्रिक्स, ओफियोथ्रिक्स, ओफियोडर्मा और इसके मोस्ट उदाहरण है। अब देखिए अगला वर्ग जो है उसके बारे में, इकाइनाइडिया, इकाइनाइडिया इन्हें सामान्यतः समुद्री अर्चिन कहते हैं। क्लास इकाइनाइडिया है, इन्हें सामान्यतः समुद्री अर्चिन कहते हैं। शरीर गोल बिंबाव या हद्याकार होता है। इनमें मुँह एवं गुदा विपरीत सतह पर स्थित होती है। भुजाएं एवं स्वतंत्र भुजाओं का अभाव होता है। आगे देखिए पांचवा पॉइंट, शरीर की सतह पर, शरीर की सतह पर ट्यूबरकल्स होते हैं, ट्यूबरकल्स होते हैं जिनमें गतिशील शूलें लगी होती हैं, गतिशील शूलें लगी होती हैं। छठा देखिए, पेडिसिलेरी वृंत युक्त होते हैं और तीन जबड़े उपस्थित होते हैं, तीन जबड़े उपस्थित होते हैं। सातवां देखिए यहाँ पे नाल पाल पर शुष्क उपस्थित होते हैं, नाल पाद पर शुष्क उपस्थित होते हैं।
अरस्तु की लालटेन नामक चवणीय उपकरण मुख के चारों ओर पाई जाती है, मुख के चारों ओर पाई जाती है। <clears throat> अगला देखिए आप नाइन नंबर का, परिवर्धन अप्रत्यक्ष होता है तथा इसका लार्वा प्लूटियस, लार्वा प्लूटियस कहलाता है। परिवर्धन अप्रत्यक्ष होता है तथा इसका लार्वा प्लूटियस कहलाता है। इसे तीन उपवर्गों में वर्गीकृत किया गया है। तीन, जो ये थर्ड नंबर का वर्ग है इसे तीन उपवर्गों में वर्गीकृत किया गया है। आइए देखते हैं उन उपवर्गों को। उपवर्ग फर्स्ट, उपवर्ग फर्स्ट जो उपवर्ग नंबर फर्स्ट है उसे देखिए, ब्रोदी ओसिडेराइडा, ब्रोदी ओसिडेराइडा। इसे देखिए, इसके उदाहरण है ब्रोथी ओसिडेरिस, ब्रोथी ओसिडेरिस इसके उदाहरण है ब्रोथी ओसिडेरिस। देखिए <clears throat> उपवर्ग फर्स्ट इसके रेगुलेरिया उदाहरण है इसका इकाइनस, इकाइनस डायडेमो, डायडेमो यहाँ पे देखिए आप डायडेमो स्टोसिडेरिस। उपवर्ग इरेगुलेरिया उदाहरण है कैसिडुलस, उपवर्ग इरेगुलेरिया उदाहरण है कैसिडुलस। आगे देखिए यहाँ पे जो क्लाइपी एस्टर इकाइनोकोर्डियम वर्ग होलोथुराइडिया, होलोथुराइडिया वर्ग है होलोथुराइडिया, क्लास होलोथुराइडिया। इसे देखिए चौथा वर्ग है, इसे देखिए आप, इन्हें सामान्यतः समुद्री खीरा कहते हैं, इन्हें सामान्यतः समुद्री खीरा कहते हैं। खीरा खाया आपने कभी? सामान्यतः इन्हें समुद्री खीरा कहते हैं। अब देखिए आगे जो दूसरा नंबर का है, शरीर लंबा तथा चिम्मड़ होता है, भुजाएं अनुपस्थित होती हैं, मुख तथा गुदा विपरीत सिरों पर स्थित होते हैं, नाल पाद मुख के चारों तरफ खोखले स्पर्शक बनाते हैं, श्वसन व उत्सर्जन के लिए श्वसन वृक्ष पाया जाता है, श्वसन वृक्ष पाया जाता है। पर ये देखिए अगला सातवां प्रंध्रक, प्रंध्रक आंतरिक होता है, परिवर्धन अप्रत्यक्ष होता है तथा लार्वा अवस्था ओरिकुलेरिया कहलाती है। उदाहरण होलोथूरिया, साइनेप्ट, ककमेरिया। आगे देखिए इसको जो बी नंबर दूसरा उपसंघ है वो देखिए यहाँ पे आप उपसंघ देखिए यहाँ पे प्लेमेटोजोआ, प्लेमेटोजोआ सब फाइलम है प्लेमेटोजोआ। इस उपसंघ के जंतु सर्वंत व स्थानबंध होते हैं, सेवरंत होते हैं, सेवरंत व स्थानबंध होते हैं। मुँह एवं गुदा दोनों ऊपरी पृष्ठ सतह पर होते हैं। इस उपसंघ में एक वर्ग आता है, वर्ग क्रीनाइडिया, वर्ग क्रीनाइडिया, क्लास क्रीनाइडिया। इस उपसंघ के अंदर एक वर्ग आता है, वो देखिए इसको देखते हैं। इन्हें सामान्यतः इन्हें सामान्यतः देखिए ये थोड़ी वो हो जाता है यहाँ पे, तो इसे देखिए, इन्हें सामान्यतः समुद्री लीलियाँ कहते हैं। केंद्रक बिंब से पाँच के बहुगुणों में भुजाएं निकली रहती हैं। केंद्रीय बिंब पर मुख्य एवं अपमुख्य खीरा सतह पाई जाती है। अगला देखिए, प्रत्येक भुजा पर प्रत्येक भुजा पर प्रत्येक भुजा पर पार्श्वीय पिन्युलस पाए जाते हैं। आहारनाल यू आकार की होती है, आहारनाल यू आकार की होती है। अब आगे देखिए, पक्ष्माभी पक्ष्माभी विथि खांच मुख सतह की ओर होती है जो भुजाओं के सिरों पर समाप्त होती है। नालपाद चूसक रहित होते हैं। आगे देखिए, प्रंध्रक व शूल अनुपस्थित होते हैं। परिवर्धन में लार्वा अवस्था पाई जाती है। उदाहरण एंटीडोन, होलोपस। इनको कोई समझाने की जरूरत नहीं है आपको, ये लिखिए और याद करना पड़ेगा आपको। देखिए दोस्तों, इसलिए मैं आपको जल्दी करवा रहा हूँ और जो याद करवाने की चीज़ है उसे मैं आपको समझा रहा हूँ। आगे देखिए, तो यहाँ पे ये हो गया। तो अब echinodermata जो क्वेश्चन था आपका वो पूरा हो गया है। यहाँ पे उदाहरण एंटीडोन और होलोपस यहाँ पे पूरा हो गया है वर्ग। तो अब मैं आपको अगला क्वेश्चन करवाऊंगा, जो क्वेश्चन नंबर तीन है उसको आपको करवाऊंगा, तो अगली वीडियो ज़रूर देखें। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, तब तक के लिए गुड।